Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
दोस्तों, स्नैक्स बनाने के लिए सबसे पहले हम मूंगफली के कच्चे दाने ड्राई रोस्ट करेंगे। तो एक पैन मैंने गैस पर चढ़ा लिया है और इसमें हम मूंगफली के दाने ले लिए हैं मैंने दो टेबल स्पून के लगभग। आपको जितनी ज़रूरत हो उतने डाल सकते हैं। धीमी आंच में इन्हें हम अच्छी तरीके से भून लेंगे जिससे ये अच्छे से अंदर से पक जाएं और ऊपर से चटक जाएं। आप इन्हें थोड़े से तेल या घी में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इसे ऑयल फ्री रखूँ। मूंगफली के दाने भुन गए हैं तो मैंने साइड में निकाल लिया है। अब इसी गरम तवे पर या गरम पैन में पापड़ को भी मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर इस स्नैक्स की सबसे अच्छी बात यही है कि ये ऑयल फ्री स्नैक्स भी हो सकता है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी हो सकता है। तो आप इसे डायरेक्ट गैस पर भी सेक सकते हैं और तवे पर भी सेक सकते हैं। तो दो से तीन पापड़ मैंने सेक लिए हैं। आ, क्योंकि पापड़ी जो है दोस्तों वो हर वक्त घर पे अवेलेबल नहीं होती है और कुछ ही टाइम में ख़राब भी होने लगती है, इसलिए ये जो ड्राई पापड़ होता है यानी कच्चा पापड़ सबके घर में होता है, इसे आप तेल में फ्राई करके भी यूज़ कर सकते हैं और ड्राई रोस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पापड़ हमारा तैयार है। अब यहाँ पर हमने एक कटोरा भर करके ये मुरमुरा लिया हुआ है। बढ़िया ये क्रिस्पी मुरमुरा है। अगर आपका मुरमुरा नम हो गया है तो उसे कढ़ाई में थोड़ा सा रोस्ट कर लें। अब यहाँ मैंने जग लिया हुआ है यानी कि डीप बर्तन लिया हुआ है, गहरा बर्तन, आप कोई भगोना भी ले सकते हैं। इसमें मैंने मुरमुरा या फिर जिसे लैया भी बोलते हैं इसे डाल लिया है। उबले हुए आलू का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। तो उबले हुए आलू को मैंने छोटा-छोटा और पतला-पतला चॉप कर लिया है। उबला हुआ आलू इसमें हम डाल देंगे। ऑप्शनल है, अगर उबला हुआ आलू नहीं है तो आप इसे बिना आलू के भी बना सकते हैं। और हमने इसमें एक छोटी प्याज भी बारीक काट करके डाली है, एक छोटे साइज़ का टमाटर भी बारीक काट करके डाला हुआ है, दो हरी मिर्च को बिल्कुल छोटा-छोटा काटा है और थोड़ी सी धनिया, हरी धनिया जो कि बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देगी इस नाश्ते को या फिर स्नैक्स को। पूरे परिवार के साथ मिलकर आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। मूवी देखने के टाइम पर भी आप इसे बना करके खा सकते हैं। नमक डालेंगे हम यहाँ पर स्वादानुसार। नमक पहले हम थोड़ा हल्का ही डालेंगे क्योंकि आगे इसमें हम जो भी चीज़ें मिलाएंगे उनमें थोड़ा-थोड़ा नमक होगा। तो अब हम इतनी चीज़ें डालने के बाद में पहले इसे थोड़ा सा हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के लिए कोई यानी कि कोई लंबे हैंडल वाला, बड़े हैंडल वाला चम्मच आप लीजिएगा जिससे आपको मिक्स करने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप भगोना भी ले सकते हैं इसे बनाने के लिए, कोई कटोरा भी ले सकते हैं। हालांकि कटोरे में मिक्स करने में ये फैलता बहुत है क्योंकि मुरमुरा थोड़ा स्लिपरी टाइप होता है, इसलिए हमने यहाँ पर जग का इस्तेमाल किया हुआ है। अच्छे से इसे हम मिला रहे हैं जिससे कि जो नमक है ना वो सारी चीज़ों में अच्छे से मिक्स हो जाए।
नमक डाल देने के बाद में अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा इसे ज़्यादा तीखा और चटपटा बनाने के लिए चाट मसाला और लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। चाट मसाला में ऑलरेडी नमक होता है। तो अब यहाँ पर हम डालेंगे नींबू का रस। नींबू किसी को कम खट्टा पसंद होता है, किसी को ज़्यादा खट्टा पसंद होता है। अगर आपको ज़्यादा खट्टा और चटपटा तीखा पसंद है तो आप नींबू मिर्च की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा दें। आधा नींबू मैंने डाल दिया है और अब यहाँ हम डालेंगे चार से पाँच बड़े चम्मच ये मीठी चटनी है, इमली की चटनी या फिर खजूर की चटनी का आप इस्तेमाल करें। अभी मैंने थोड़ा डाला है, इसे हम पहले मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा। इसके बाद फिर से हम इमली की चटनी डालेंगे। इमली की चटनी का एकदम आसान वीडियो या रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल की चटनी प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहाँ पर आपको चटनी बनाने का सबसे आसान तरीका मिल जाएगा। चटनी डालने के बाद में हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। चटनियाँ थोड़ी इसमें ज़्यादा ही डालें। अगर आपके पास नॉर्मल कोई भी मीठी चटनी रखी है तो उसे डाल सकते हैं। अगर इमली की चटनी नहीं है तो टोमेटो केचप या टोमेटो सॉस तो होगा ही, तो उसे डाल करके भी आप बना सकते हैं। यानी कि जब भी आपका मन करे तो घर में जो भी चीज़ें हैं ये उनसे बन जाएगी, ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें होनी चाहिए। इसके बाद इसमें हमने डाली है नमकीन, सेव वाली नमकीन, आलू भुजिया नमकीन भी आप ले सकते हैं। मूंगफली के दाने डाल दिए हैं सबसे लास्ट में ऊपर से। पापड़ को भी इस तरह हाथों से क्रश करके डाल देंगे। अगर आपके पास पापड़ नहीं है, गोलगप्पे की पापड़ी है या फिर गोलगप्पे हैं तो उसे भी तोड़ करके डाल सकते हैं। थोड़े से ये जो आलू चिप्स होते हैं ना मार्केट स्टाइल वाले, उसे मैंने डाला है तोड़ करके और थोड़ी सी कॉर्नफ्लेक्स वाली नमकीन डाली है। यानी आपके घर में इस तरह की जो भी पापड़, चिप्स या नमकीन जितने भी प्रकार की है वो सब इसमें थोड़ा-थोड़ा मिक्स करें, बहुत ही बेहतरीन स्वाद आता है। सारी चीज़ों को डाल करके हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। हरी चटनी जो हम धनिया, मिर्च और लहसुन वगैरह से बनाते हैं, अगर आपके पास वो वाली हरी चटनी है तो आप उसे भी यहाँ पर दो से तीन बड़े चम्मच डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। जैसे कि मैंने बताया कि घर की, घर में रखी बची खुची चीज़ों से आज ये नाश्ता जो कुछ चटपटा तीखा धमाकेदार नाश्ता बन करके तैयार हुआ है, तो इसे हमने प्लेट में निकाल लिया है। दोस्तों आप चाहे तो ऊपर से थोड़ा नींबू और थोड़ी सी पापड़ी और डाल करके इसे सर्व कीजिए। मैंने इसमें ऊपर से थोड़ा सा धनिया छिड़क दिया है, जिसे देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। थोड़े से चिप्स और पापड़ी कुछ इस तरह से हम ऊपर से भी इसमें सजा देंगे। तो देखिए दोस्तों ये कितना मज़ेदार लग रहा है नाश्ता। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर चटनियाँ नहीं है तो जैसा कि मैंने बताया नींबू का रस डालिए और आप खट्टी मीठी यानी टोमेटो केचप और चिली सॉस डाल करके इसे एंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा।